राधे राधे जी, आप सभी का बहुत स्वागत है मेरे channel vastu tips for home में। दोस्तों, ऐसे असंख्य माता पिता हैं जिनके पुत्र और पुत्री के विवाह को लेकर बहुत परेशान रहते हैं। जब भी किसी के विवाह की बात चलती है तो कोई ना कोई बाधा उपस्थित हो जाती है, इसके चलते उनका विवाह नहीं हो पाता और बहुत से युवा इस बात से बहुत अधिक परेशान और निराश रहते हैं। उनके चेहरे पर उदासी और मायूसी आ जाती है। ऐसे अनेक व्यक्तियों को देखा गया है जो काफ़ी उम्र के हो चुके हैं, लेकिन उन उनका किसी न किसी अड़चन के कारण विवाह नहीं हो रहा। तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम कुछ ऐसे ही उपाय आपको बताने वाले हैं जो विवाह की बाधाओं को समाप्त करेगा और आपका विवाह अवश्य ही होगा, आपका विवाह के प्रबल योग बनेंगे। साथ ही दोस्तों, उन उपायों को देखिए प्रयोग करने से पहले यह भी देखना आवश्यक है कि आपकी कुंडली के में विवाह का योग है या नहीं। यानी आप अपनी जन्म पत्री अवश्य किसी ब्राह्मण को दिखवाएं जिससे पता लग सके कि आपके विवाह का योग बन रहे हैं कि नहीं। अगर आपकी कुंडली में देखिए विवाह का योग है तो निश्चित ही आपका विवाह होकर रहेगा, जो हम आपको उपाय बताने वाले हैं। दोस्तों, उसकी जानकारी देने से पहले अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब अवश्य ही कर लें, बगल में बेल आइकन को दबा दें जिससे मेरी आने वाली सभी वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। दोस्तों, सबसे पहला उपाय है कि किसी भी शुक्ल पक्ष की नौवीं तिथि को भगवान कार्तिकेय के चित्र के आगे आपको 21 माला का जाप करना है। हीम कुमाराय नमः, हीम कुमाराय नमः, इस मंत्र को आपको सिद्ध कर लेना है। इसके बाद नियमित रूप से इस मंत्र की 11 माला प्रतिदिन आपको जाप करना है। इससे आपके ऊपर से जितने भी नज़र दोष होंगे या जो भी आपके विवाह में रुकावट आ रही है वो अवश्य ही दूर होगी। दोस्तों, शीघ्र ही आपके विवाह के योग अवश्य बनेंगे, आपका कहीं ना कहीं रिश्ता अवश्य ही हो जाएगा। दोस्तों, दूसरा उपाय है, देखिए अगर आपके योग बने हुए हैं विवाह के तो निश्चित ही आपका विवाह होगा, चाहे थोड़ी देरी हो जाए लेकिन विवाह होना निश्चित है। दोस्तों, आपको हर सिंगार की जड़ या पुष्प लेना है। हर सिंगार का जो फूल होता है उसकी या तो जड़ लेनी है या फिर उसका पुष्प लेना है, फूल लेना है। और पूर्णिमा की रात्रि में विवाह योग, मतलब जो भी लड़का है लड़की है, उसके ऊपर से आपको 21 बार घुमा लेना है और उस फूल को या फिर जड़ को लड़का या लड़की के ऊपर घुमाने के बाद आपको तुलसी के पौधे के नीचे दबा देना है। शीघ्र विवाह के योग बनते हैं और जल्द ही आपका विवाह होकर रहेगा। ये बड़ा ही अद्भुत और चमत्कारी टोटका है, इसको जरूर करके देखिएगा, आपको निश्चित ही लाभ मिलेगा। तीसरा उपाय है दोस्तों, देखिए ये शुक्ल पक्ष के गुरुवार से करना है, यानी शुक्ल पक्ष के गुरुवार के दिन संध्या के समय यानी शाम के समय आपको 5 तरह की मिठाई लेनी है और 2 छोटी वाली इलायची का जोड़ा लेना है। साथ में आपको देखिए एक शुद्ध घी का दीपक लेना है और पीपल के पेड़ के नीचे जाना है। कोई भी पूजा का पेड़ हो, जो पीपल किसी भी मंदिर पे आपको मिल जाएगा, वहाँ जाना है।
और पीपल के नीचे उन पांचों मिठाइयों को रख देना है और वहाँ पर आपको सबसे पहले पीपल पर जल अर्पित करना है, फिर मिठाई को रख देना है और आपको एक शुद्ध घी का दीपक जलाना है और अपने विवाह के लिए प्रार्थना करनी है। इस उपाय को दोस्तों आपको तीन गुरुवार लगातार करना है तो निश्चित ही आपका विवाह शीघ्र होकर रहेगा और बाधा में आपके विवाह में जितनी भी बाधाएं होंगी वो अवश्य ही दूर होंगी। दोस्तों इन तीनों उपायों को आप अवश्य ही करके देखिएगा, हंड्रेड परसेंट आपको लाभ मिलेगा। दोस्तों अगर आपको हमारी जानकारी वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक अवश्य ही करें। आप सभी को राधे राधे।